हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, जहां पे आप देखेंगे question number 21, you are expected to stand by your friends when they are in difficulties. You are expected, यहां पे पैसिव वॉइस का प्रयोग किया गया है। बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारे कमेंट्स uh, इस बात पे आते हैं कि सर आर के बाद एक्सपेक्टेड कैसे आया। मतलब एग्जांपल दे रहा हूं आर एक्सपेक्टेड का, तो आर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म कैसे आई, कौन सा टेंस है ये। तो इसका एक सिंपल सा आंसर देना चाहूंगा दोस्तों। एक पैसिव वॉइस का चैप्टर SP Bakshi का कंप्लीट करवा रखा है, वॉइसेस नाम से है, वो एक बार अच्छे से देख लें। जिन जिन लोगों ने भी देखा है ना, उनकी सारी प्रॉब्लम्स, सारे डाउट्स क्लियर हो गए। तो आपको एक बहुत सिंपल सा सजेशन ये है कि उसे अच्छे से पढ़ लें। पैसिव वॉइस की अगर मैं बात करता हूं तो यू आर एक्सपेक्टेड, तुमसे आशा की जाती है, सब्जेक्ट पर वर्ब कार्य कर रहा होता है अगर ये पैसिव है तो। स्टैंड बाय, ये एक ऐसा फ्रेजल वर्ब है, किसी के सपोर्ट में खड़े होना, किसी के साथ में खड़े होना, किसी को सपोर्ट देना। तो ये कह रहा है कि तुम्हारे फ्रेंड्स के साथ सपोर्ट देना है when they are in difficulties, जब वो मुश्किलों में हो तब ऐसा कार्य आपको करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि इस सेंटेंस में कोई एरर ही नहीं है। If you do not know, तुम्हें अगर नहीं मालूम है मीनिंग ऑफ एनी वर्ड, किसी वर्ड का मीनिंग अगर नहीं पता है, please see in the dictionary. दोस्तों सी का मतलब होता है देखना और वॉच का मतलब होता है ध्यान से देखना। सी का मतलब है देखना और वॉच का मतलब है ध्यान से देखना। वॉचमैन, अरे भाई ध्यान से देख रहा है वो आदमी ना, वॉचमैन जिसे हम कहते हैं, सी मैन थोड़ी होता है। यहां एक और फ्रेजल वर्ब आएगा लुकअप। लुकअप का मतलब होता है कोई शब्द को, कोई चीज को खोजना। कहां पे? डिक्शनरी में, अखबार में अगर कोई वर्ड आप खोज रहे हो तो उसे कहते हैं लुकअप। तो सी की जगह आ जाएगा लुकअप इन द डिक्शनरी. तो क्वेश्चन नंबर 22 का एरर हो जाएगा सी में। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आपकी प्यारी किताब objective general english, एक बेहतरीन किताब की शुरुआत, मजा ही आ जाता है, लगातार हम लोग चले जा रहे हैं। दोस्तों एक बहुत अच्छी सी बात कहना चाहूंगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपके साथ शेयर करना चाहूंगा जो यहां लिखी है कि अगर आप भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं तो ऐसी प्रार्थना करिए कि वो सब कुछ उस पर छोड़ दीजिए, सब कुछ न्योछावर कर दीजिए और उनके भरोसे काम कर लीजिए। लेकिन जब आप कार्य में लग रहे हैं तो आप स्वयं भगवान हैं, आप किसी के भरोसे नहीं हैं। आप ऐसा कार्य करिए कि सब कुछ आप पर ही है, किसी और पर नहीं है। और वही बात दोस्तों, विश्वास भगवान पर, विश्वास अपने काम पर, ये दो विश्वास आपसे क्या नहीं करा सकते आप नहीं जानते हैं। तो बस इतना सा काम करिए, भगवान से प्रार्थना और अपने क्या काम के प्रति पूरी आराधना, ये दोनों ऐसी चीज होगी कि आप कोई सा भी काम जो है, जिसे हम इम्पॉसिबल टास्क भी कहते हैं, वो भी आप पूरा कर पाएंगे। चलिए objective general english में आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले आ जाता है हमारा आज की मिठाई। आज की मिठाई मतलब आज का शब्द। आज का शब्द है ऑब्लिटरेशन। ऑब्लिटरेशन का मतलब है डिस्ट्रक्शन। डिस्ट्रक्शन का मतलब है तोड़ फोड़। डिस्ट्रक्शन का यहां मतलब है तहस नहस करना, नस्त नाबूद कर देना, कोई चीज में तबाही कर देना, डिस्ट्रक्शन कर देना। एक बहुत अच्छा वर्ड है एनिहिलेटिंग समथिंग। एनिहिलेटिंग का मतलब होता है तोड़ फोड़ करना। सो कुल मिला के ये कह रहा है अगर आप कोई चीज तोड़ फोड़ कर रहे हो, डिस्ट्रक्शन मचा रहे हो, उसके लिए एक और अंग्रेजी का शब्द है ऑब्लिटरेशन। ऑब्लिटरेट वर्ड से बना होगा ऑब्लिटरेशन, समझ आ गया होगा आपको। सो, आपको क्या करना है दोस्तों पता है, कमेंट बॉक्स में एक सेंटेंस बनाना है जिसमें ऑब्लिटरेशन शब्द का प्रयोग किया हो आपने। चलिए मैं 22 के बाद 23 पर आगे बढ़ता हूं। यहां पे क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा ध्यान से। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है he is so busy a man, इतना व्यस्त आदमी है that he can not cope up with heavy rush of work. जितना ज्यादा कार्य आ रहा है, रश ऑफ वर्क, वर्क की जो तेज स्पीड में कार्य आते जा रहे हैं, भीड़ आती जा रही है, काम के ऊपर काम, काम के ऊपर काम, वो उसके साथ कोप नहीं कर पा रहा है। सो कोप के साथ सही शब्द जो होता है दोस्तों वो होता है कोप विद। अप का प्रयोग नहीं किया जाता है, याद रखिए कान खोल के। कोप विद का मतलब होता है उसके अनुरूप, उसके साथ, उसके सामंजस्य में काम करना। सो यहां पे बन जाएगा cope with heavy rush of work. आगे बढ़ते हैं दोस्तों 24 नंबर में, when you enter her room, जब भी तुम उसके घर रूम के अंदर एंटर करो, उसके रूम में घुस जाओ, please put off your shoes. दोस्तों पुट ऑफ तो लाइट को करते हैं, टेक ऑफ योर शूज होता है भैया जूते उतार देना, उसके रूम में जाने से पहले जूते निकाल देना, नहीं तो वो तुम्हें निकाल देगी। सो पुट ऑफ की जगह यहाँ पे टेक ऑफ योर शूज आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों 25 नंबर में, the doors are very strong. Doors तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, as they are made up with fine woods. अब आपको मालूम है दोस्तों मेड ऑफ होता है, मेड अप विद नहीं होता है, सही प्रयोग ही नहीं है प्रेपोजिशंस का यहाँ पे। तो सेंटेंस बन जाएगा डोर्स बहुत स्ट्रॉन्ग है as they are made of fine wood, बहुत ही बढ़िया लकड़ी से बने हुए हैं तो अच्छे ही होंगे मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 26, if you wish to succeed, अगर तुम्हें सफलता हासिल करनी है, मजे की बात बहुत सारी बार बता चुका हूं, फिर बताना चाहूंगा, सक्सीड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, कृपया इसके ईडी से धोखा ना खाइए। सक्सीड सक्सेस वर्ब नहीं है, सक्सेस नाउन है। आमतौर पे विद्यार्थी समझता आया है कि भैया सक्सेस फर्स्ट फॉर्म है, सक्सीड सेकंड फॉर्म है। सॉरी बॉस, गलती कर रहे हो आप।
सक्सीड अपने आप में एक वर्ब है, सक्सीड फर्स्ट फॉर्म है, सक्सीडेड, सक्सीडेड ये उसकी तीन फॉर्म्स हैं। So succeed, please keep away from bad boys. Bad boys यानी बुरे लड़कों से दूर रहने की बात कर रहा है अगर तुम सफलता प्राप्त करना चाहते हो तो। तो यहां पे ध्यान रखने वाली बात क्या है दोस्तों, कीप फ्रॉम, अवे की कभी जरूरत होती नहीं है। दूर रहने के लिए सही फ्रेजल वर्ब है keep from. Keep from the bad boys, keep from bad boys. बुरे बच्चों से, बुरे लड़कों से दूर रहोगे तभी तो सफलता प्राप्त होगी, संगति का असर नहीं पड़ेगा। चलिए मुझे आगे बढ़ना चाहिए, मैं आगे बढ़ता हूं। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं 27 पे। For safe travel, safe travel करना है तो यू आर एडवाइज्ड, तुम्हें एडवाइस दी जाती है, तुम्हें सलाह दी जाती है। नोट करने वाली बात दोस्तों, A D V I S E, S की जगह सी आ जाता है तो नाउन है, एस आ जाता है तो वर्ब है, तभी तो ईडी लगा सकते हो वर्ब के पीछे। सो, तुम्हें सलाह दी जाती है not to get down from की जरूरत ही कहां है यार, डाउन द मूविंग बस, चलती हुई बस से नीचे मत उतरना, गेट डाउन द फ्रॉम नहीं आता है। इससे क्या हो रहा है दोस्तों, आपकी ग्रामर तो सुधर रही है, कंपटीशन एग्जाम की तैयारी हो रही है, साथ ही साथ जनरल बोलचाल की भाषा में जो गलती हम कर सकते हैं, करते आए हैं, वो भी सुधरता जा रहा है। आगे लिए चलता हूं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे, question number 28। It is evening, भैया शाम हो चुकी है, प्लीज ओपन द लाइट. अरे लाइटें खोलनी थोड़ी है मेरे भाई, प्लीज ऐसा कर सकते हैं, turn on the light, switch on the light, switch on the light. Light को चालू करना है, खोलना नहीं है। आप तो बल्ब को खोलने बैठ जाओगे भाई। ओपन द लाइट कभी नहीं होता है। आगे लिए चलता हूं 29 पे। On the eve of independence, independence की शाम, पूर्व संध्या, ई वी ई, याद कर लीजिए ये शब्द, इसे हिंदी में कहते हैं पूर्व संध्या। क्या मतलब है मेरे भाई? इंडिपेंडेंस डे कब आता है मेरे भाई? इंडिपेंडेंस डे आपका 15 अगस्त को। 15 अगस्त यानी कि 14 अगस्त की शाम को आप पूर्व संध्या कहते हैं। अगर मैं कहूं क्रिसमस ईव, तो 24 दिसंबर की रात्रि शाम जो होती है उसे कहते हैं पूर्व संध्या, यानी जिस दिन कार्यक्रम है उससे पहले वाली शाम। ईव यानी इंडिपेंडेंस ईव की बात हो रही है। कांग्रेस पार्टी लीडर ने प्लेज ली थी, प्लेज का मतलब है शपथ ली थी, ऐसी एक शपथ खाई थी। क्या खाई थी? टू वाइप आउट, नहीं भैया टीयर्स होता है वाइप अवे, आंसू मिटा देना, आंसू साफ करने के लिए आता है। Wipe away tears from every eye, हर आंख से आंसू गायब कर देंगे, ऐसा कांग्रेस ने कहा था। कितना हो पाया मुझे नहीं पता।
आज का आखिरी सवाल है, श्रुति वॉज एक्यूज्ड, श्रुति को एक्यूज्ड ऑफ यानी कि उस पर आरोप लगा था। सिटिंग ऑन द फेंस होता है, एट द फेंस नहीं होता है। सिटिंग ऑन द फेंस का मतलब होता है एक ट्रबल पे खड़े होना, दुराहे पे खड़े होना, परेशान हो जाना, उसे कहते हैं sitting on the fence. By her husband, उसके हस्बैंड के द्वारा, when he was in trouble. वो ट्रबल में था और वो दुराहे पे क्यों थी भाई? उसको तो अपने पति का ही साइड लेना है, दूसरे की साइड ही क्यों लेनी है, डायलेमा में आना ही क्यों है? तो इसलिए उसका पति भी परेशान था, इसलिए उसने आरोप लगाया। तो अक्यूज्ड के बाद ऑफ आता है, ये भी याद करने वाली बात। सो, इस तरह से काफी सारी बातें हैं जो हमने याद करी, समझी, सोची, बहुत सारे एरर्स निकाले और उसके साथ साथ कई सारी बातें मैंने एक्स्ट्रा एड ऑन करके बताई। इसी तरीके से बने रहिए दोस्तों। Review Exercise का आखिरी वीडियो अगले वीडियो में बन जाएगा और हमारा चैप्टर 15 कंप्लीटली कंप्लीट हो जाएगा। 16 की शुरुआत करेंगे उससे अगले वीडियो में। तब तक के बने रहिए आपके प्यारे चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.